नमस्कार दोस्तों मैंने वीडियो बनाए था रेजिनेशन के उपपर मास्टर सुखलो नंबर 21 मैं जड़ा दिखा देता हूं आपको पहले यह इसी का पार्ट है रेले बोर्टर 2019 में निकाला था इसमें जो बारे में बात थी वह मैं आपको बता चुका था इसमें पार्ट जो रहे गया था लास्ट में पंदरा नमर में टेक्निकल रेजिनेशन एंड लियन इसमें काता है डी ओपी ती ने लेटर निकाला हुआ है रेले बोर्ट ने उसको आर भी ही यहां बताया हुआ 21-27 से सर्ग्लेट किया रेले बोर्ट ने तो मैंने का था कि पहले रेजिनेशन के हम बात करते हैं तो रेजिनेशन हमारा कंप्रेट हो गया था अब यह रेले बोर्ट का हम बात करेंगे टेक्निकल रेजिनेशन इन लियन कंसुलिडेट डेलेंस जो टेक्निकल रेजिनेशन क्या होता है रेजिनेशन और टेक्निक रेजिशन प्रेजिशन प्रेजिशन में क्या अंतर है थोड़ा तो मैंने पिछले वीडियो बताया था आज हम थोड़ा बात करेंगे तो अरभी इस्टेबलिश्ट में नंबर 212 2017 से रेलिवों ने निकाला है सब्जेक्ट एच्टनिकल रजिशन एंव्यन कंसल्य गालेंशन पशनल पॉडियोगांशी कैसे एंगलेंशन पॉड्लिक गिवेंशन पेंशन पेंशन देपांट पेंशन देपांट पर्स्नल एंट्रीन डॉपीट जो लेटर निकला है 178-16 को इंटेनिक पॉलिशी चैनि यह लेटर निकाला है सथरा दोजा सोला का यह लेटर रेले पर भी लागू होगा और टेक्निकाल रिश्चन के कई सारे मामला आजका लोग जी डी सी लडी सी दूदर कई जा रहे हैं भार से लोग आ रहे हैं पुराइड सर्विस का काउंट करने का क्या बेर्ट मिलेग से कई लोगों को फाइदा होगा काफी वीडियो जरूर दिखेगा जो डील कर रहे हैं साथ में जो लोग इन से बेनिफिशेल रहेंगे साभी लगबख सभी एंप्लोई को कभी ने कभी जाना पड़ सकता है तो क्या-क्या बेनिफिट है इस पर हम बात करेंगे यह डियो प इस पर ministry of finance जो लेटर है 1965 the resignation is treated as technical formally when a government survey is applied through proper channel for a post in the same or some other department and is on selection required to resign the previous post for administrative reasons इसमें देखे मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि resignation और technicalization में जांतर बताया था रेजाइन का मतलब इस्तिफात देना का मतलब ना कोई भी कमिचारी है किसी भी personal reason से ये hey battles से नोपरी छोड़ना जा रहा है वह उसका personal reason है लेकिन official reason है इने किसी कमेंचारी का इसने कोई Ngornen ने किसी भी state government government ने किसी सरकारी जहसे सक्तान 275 को एडुडाइज़ किया है selection के लिए किसी post के लिए there कोई बी central government employee ईंक्लिड़ देल्ड एंपलई अगर वह जो address की थूप इसको को एपलाई किया फ्रू पर चैनल अगर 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 पर अपर उसका का सलेक्शन हो या तो यह पूरी लंबी प्रोसेस है तो खाए मरज जब चाहिए टेक्निकल शेंड लिसन नहीं देशा था इसके लिंगा को एक्जाम देने के लिए अपलाई करने के लिए भी पर लेना पड़ता है पिर एक्जामं देने के लिए पूरा हॉता है सरकार को जब आपको फाइन它 सरकार होता तो आपको पिछली पुट्च पे जहां कांप कर रहे हैं वहां आप बसर रखना पड़ता है जो विदल सय्ष्ट्छ है this region will be treated as technical region तो जब आप किसी ज़ेस सलेक्ट हो जाते हो किसी भी सरकारी स्टेट गौर्वर्मेंट सेट्रल गौर्वर्मेंट सेलेक्शन होता है थूप प्रॉपर चैनल आपका सेलेक्शन होता है उसको बोलते है टेक्निकल रिजनेशन इसमें कहा गया है कि कमचारी ने अगर टेक्निकल रिजनेशन वर्ड नहीं भी लिखा हुआ है कि कमचारी ने जो पुराने जो पेंशन रूल 1902 में गवर्न होता है उसके लिए भी रूल है कि कमचारी ने कंगा 20 साल की सर्वीस कर लिए है पेंशन सर्विस कर लिया वह हो सिंपल रिजड रिजन lies रहा है तो उसको रिजान नहीं मना जाएगा और यह वी एक सरकारी नियम है और इसमें भी बी ही एक जाएगा उसको सारी जो पुरानी सर्विस्ट की बेनिफिट है वो उसको मिलेंगे यह बारा सरकार का लेटर बोलता है लेजिनेशन इन अदर कैसेज इंक्लूडिंग वेर कंपेटर उतरी हैस नोट अलाव दो गौवर्मेंट सर्वेंट यह तो हुआ कि जब तो पॉपर चैनल उसने अप्लाई किया है अप्लाई किया है लेकिन कई मामदा में कम्पेटर अथरी तु दू सौर्ट एज है यह जो भी रिजन है उन्होंने मना कर दिया है फॉर्वर्ड नहीं किया है जनरली तो कर देता है मैं देखा लेकिन इसमें ज इसको फर्वर्डी नहीं किया अप्लाई किया बिना थू प्रोपर चैनल किया हुआ तो ऐसे मामले को जो है टेक्निकल रिजिशन नहीं मना जाएगा उसको पुराने सर्विस का कोई भी सर्विस को काउंट करने का बेनेफिट भी नहीं मिलेगा आलसो नो कॉस्चिन बेनेफिट नहीं मिलेगा यह कहा गया है में डेल करते था बहुत सा है ते कि कई लोग है लो का करते थे जो जाए मैं रेले के बात कर था तो तो यह प्रोपर चेनल जाने का सवाल इन इस मामले में भी two point one point two पहरा बोलता है कि अगर किसी कमचारी ने जोइनिंग से पहले भी अगर उसने अप्लाई किया हुआ है तो उस मामले में तो उस मामले में benefit दिया जासता है subject to following condition कुछ शर्तों के पूरा होने पर अगर निम्लिश काम उसने किये है तो उसको भी benefit मिलेगा पहला क्या है तो ये वीडियो के बादम से मैं सब एक जो भी कमचारी रेले में नए आ रहे है किसी भी post में उनको बता दूँ अगर उनोंने पहले से apply किया हुआ है जितनी भी post एक post दो post इन post में तो जैसे ही आप आते हैं करते हैं को लिखिए कि सर मैंने ओलड़ी वाइड या रर्व नंबर यह जहां-जहां भी सेंटरल गवर्नमेंट है इस्टेट गवर्नमेंट है जिसको भी apply किया है एक application के थूँ वड़ा कर सब्सक्राइब को दे सकते हैं का लड़ा जो भी है तो वह लगा के कर दी हो इंट्रिमेशन के मतलब यह नहीं सिधा आप देके आ गए एक्टनल में नहीं लिए एक्टनल में जरू लिजी किल्को आपने दे दिया ओफिस में बाद में आपने दे दिया है दूसा पूंट बता है तो गौर्णमेंट सब्सक्राइब करेंगा जब रजीनेशन आता है देने का टाइम उसको सलेक्शन और तब भी वह प्रॉपर ऑथोर्टी को लिखेगा कि सब मेरा जोईंग से पहले इसको अपलाई किया हुआ है और यह सब पूंट ने में रहें आता है इ जायन मांग रहा है इस सरह में काया कि अधा ओथोर्टी एक्सेप्टिंग देनेशन शूद सटिस्फाइट इसल्डेट है इसल्डेट है इसलिए अगर माली में होता तो जरूरी अप्लेशन फरूर्वर होती यह भी का गया इसमें टीसरा बेंट में 2.2 के मोलता है carry forward of leave benefits जो भी कमिचारी के पास जो present जो available balance थी उसको भी benefit मिलता है उसमें खा गया है कि in terms of rule 9-2 CCS rule 1972 हमारा तो leave rule 49 लगता है liberalize rule 49 लगता है हमारा इसमें जो भी कमिचारी है उस पर भी चुकि नियम लाग होता है तो दिल्ले में जो भी हमारा liberalize leave rule लगता है 1949 उसके तहट जो भी कमचारी रेले कमचारी है अगर उसका टेक्निक लेजन होता है तो उसके पास जितनी भी leave अवलेवल बैलेंस है लेपी HLAP और including महिला है तो CCL पुरिश को मिलती है लेकिन पुरिश के मामले कम आते है तो अगर CCL बैलेंस है तो पूरा पूरा लीव जो है वहां transfer हो जाएगा केरी फॉर्ड हो जाएगा नमबर टू में कहा है एस पर रूल थ्री थार्टी नाइट डी ओफ सीचेस रूल नाइटीन सेवंटी तो पर्माइंट अब्जोश्चन इन पिएस सू और्ट अटोनमस बोडी स्टेट गॉर्मेंट एक्सेटर गॉर्मेंट सर्वेंट शल भी ग बीज़ेंट लेगी जाते हैं यहां लियान इमिडिए खतम करते हैं वह आगे की प्यारा माया गया तो कोई भी कंचारि जब दूसरी पी एस्ग बोडी में जाते हैं वहां जनले दो तरह के ओप्श्थन्स होता है कि आप वहां जो है सर्विस काउन कराते हैं और एक होता है कि वहां से नहीं सर्वश चालू करेंगा तो यहां जितना भी उसका सैटल्मेंट पेंशिन लेना चाहे तो ले सकता है वो मिलेग उसको तो पैरा 2.2 का टू बोलता है मारग 2.3 केरिफोर LTC, LTC रेलेव में है निये प्राइट ये सेंडरल गौर्मेंट वालों के लिए इसलिए बात करने का मतलब है नि 2.4 जो है पे प्रोटेक्शन एलेविटी और पश्रीज फोर रिकोर्मेंट बीटिंग केसे देखना है सतरा जून 1965 रीट हे प्रोविजया तरो वी जो लोगोर्मेंट है वो जब किसी जगे जाते हैं तो उनको पार्टेक्शन बाता है। इंक्रिमिंट कैसे दना उसके पूर मेरा पूरा वीडियो है जो फार 22B के कनेक्शन में फिक्सेशन मैंने की काफी वीडियो बनाए जो नॉर्मल रेलेट में जो प्रोमोशन होते हैं लेकिन एक सेंड्रल गौवर्मेंट से दूसरे सेंड्रल गौवर्मेंट के जो जाने का ज उसमें कैसे करना है उसमें ABC अलब अलग क्राइटेरा बता हुआ है लोड टू है हाई जा रहे है और सेम तू सेम जा रहे है तीन कंडिशन आती है वह मिनेस के लिए अलग वीडियो बनाए वह उसको पूरा देख लीजिए वह अलब आदा गंड़े वीडियो उसमें पूरा या लिंक बात करते हैं तो मैं जनरली जो मेरे वीडियो देखते हैं उसके अदर डिस्रिप्शन में आप क्लिक किजिए दिक डिस्रिप्शन की नीचे जो है पीडियो को यवा अपलोड करता हूं साथ ने अगर उससे कंसर वीडियो है तो इसको भी वहाई लिंक में इसका यही मतलब है अगर पीफ आपके वास है तो टूपंट सिक सीनियर्टी इसमें कहा गया है कि जो कमचारी होगा उसकी सीनियर्टी होगी प्रोटेक्ट रहेगी हवां के सो गवर्मेंट सर्वेंट डिसाइट तो रिजोन इस सब्सक्राइब पोस्ट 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 प घरते होां इस संब्सक्राइब गया तो आगर वह दो सब्सक्राइब और चौए जो साल के आरहा है तो मिनियम प्रोशन करें मिनियम स्रफिस में में जो सवीच नहीं काउट होगी ऐसा कहा है तो सिनाटी आपको मिलेगी यृपन्ट सेवन में का गया applicability of pension scheme in case where government servant who had originally joined government service prior to 11 2004 apply for the post in the same or other department and on selection they are asked to standard the technicalization the past service are counted towards pension if the new post in the pensionable establishment in terms of rule 262 of ccs pension rule they will thus continue to be covered under ccs pension rule 72 even if they join new post after 11th yearni ki koji kamčari ji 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 2004 se pahle rileo me aya tha ya kis central government kama kata woh old pension scheme yani hama rileo ki baat kata rileo service pension rule 1993 govern tha or kishi wajay se ab woh jara technical legend legeen to ab neil logon ke liye to wisi tne new pension scheme lagu hoota liangin is pera ki satsang kata jata hai ki chuki woh job woh service uski continue reegi to nai ornation jane ki paat bhi woh old pension scheme yani rileo service pension rule 1993 ke tahati govern raga nps me naihi aya two point eight to ira bholta hai new pension scheme ki baat kiya in case of technical region of a government servants covered under nps the balance standing into their personal retirement account along with their plan will be carried forward to the new office jopi an plan number jopi hai nps ka woh wo wo a current term jopi organization rileway hai to rileway se aup ka nai office me shift ho jayega jopi aap ka balance mhara hooga ji kereta hai hai 2.9 bolta hai transfer of service book from parent department to personal development as per sr 198 the service book is to be maintained form a government servant from the date of his first appointment to government service and it must kept in the custody of head office in which he is serving and transfer within from office to office ये 2.9 प्याना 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 बलता है कि है इसका ये मतलब है 2.10 में लिखा हुआ है need for medical examination in cases where a person has already been examined by a medical board in respect of the his previous appointment and if if the standard of medical examination medical examination prescribed for new post is same then he need not to be required to undergo first examination. इसका मतलब ये का गया है कि आप अगर कोई कमचारी जो है वो नई organization में आ रहा है लेकिन पितली organization में अगर उसका medical board के दोरह examine किया गया और नई post पे जहां जा रहा है वहां medical statement same है जैसे A2 में था और A2 में जा रहा है B1 में था B1 में जा रहा है B2 में था B2 में जा रहा है तो अगर same है तो उसको दोवारा medical examination करने की जरूद नहीं है हालागि इसमें थोड़ा एक issue में बता दूँ मेरा मेरा मेरे पर पर भी ये case आया था तो बहार से दिखने में से ऐसा लगता है कि जो कोई कमचारी बहार से आ रहा है और same मैं तो नहीं करना लेकिन इसमें जो wording को हम पकड़े हैं तो इन्होंने कहता है कि in case where person is examined by medical board तो ये मामला मैंने हमारे जो CMS सबको बेजाता है अमदाज की बदोता रहा हूं उसमें उन्होंना objection ले आता क्योंकि रेले में किसी भी कमचारी का जो medical examination होता है वो एक जो भी डाक्टर है नॉमिटेट डाक्टर होता हूं सिंगल वन में आर्मी तरह सिंगल जो person होता हूं किसी कमचारी को fail करना मेडिकल में उसके लिए medical board बेढ़ता है जो हमारे रेले में प्रेक्टिस रूल भी चलिए ये कि जब किसी कमचारी का medical जो होता हूं सिंगल जो डाक्टर होता वो करता है वो इसको fit देता है लेकिन किसी को fail करना है तो उसमें जो हमारे medical के जो rule है उसके साब से medical board बेढ़ता है और board ही किसी को fail करसता है सिंगल आदमी नहीं करसता है तो चुकि इसमें कहा गया है कि medical board और examine चुकि किसी भी कमचारी का रेलर में medical board से examination नहीं होता है इसलिए यहां एक issue आता है कि क्या उसको करना है कि नहीं करना है लेगि central government की नियम है रेलर बोर को इसमें clear जाना चाहिए फिलाल नहीं है तो हम तो जनरली जो है दोबारा उसक incident do in case of a person was who was originally employed in an office of the Central Government if the period interval with between the date of discharge from his previous office and date of securing new appointment is less than a year it would be sufficient if the outstanding authority before making the appointment satisfy itself by the French to office in which the candidate was previously employed that the that office has have verified his character antecedent and बी में हिस कंडेट वाइल इंप्लोई इन देट ओफिस दिद नोट रंडर हिम उन्सुटूबल फॉर एंप्लोइम अंडर गुर्बन यानि कोई कमचारी का जो करते हैं करते हैं उसकी बारे में का गया है कि अगर कोई भी कमचारी एक पोस्ट एक डिपार्मेट छोड़कि ज कर लता है तो उसमें दोबारा से करेक्टर जो वेरिफिशन करेक्टर एंटिसेडेंट वेरिफाइब करने की जरूबत नहीं है ऐसा का गया अगर जो अपेंडिंग अथोटी वो सेटिस्वाइब करता है वह एक रेफरेंस लिखेगा जहां पर आया वहां पर चाहता है तो से वेरिफाइब करता है या और वहां सामने वालोगिक देता हा कि यहां जो काम करता इसका जो चाल चलने उसका बरावर था जो भी था उसका उसका पुलीकेश समांने नहीं था इन सब मामनों का कर कर देती साइटिवाइब कर देती पूरेंटे तो दोबारा से उसका करेक्टर वेरिफिशन की आउशकता नहीं है यह कहा गया है इसमें इसमें एक साथ से कम है और अपेंडिंग अथोर्टी के लगता है कि वही पुराने ओफिस को रेफ्रेंस कर सटेन बाते जान ली जाए उसके बार में तो दोबारा से फ्रेश करें जरूद नहीं लेकिन अगर एक साथ से ज़्यादा होगा तो फिर करना ही पड़ेगा यह हमारा पेरा 2.1 बोलता है अब हमारा यह टेक्नियलैइशन के पाठ में लिoughing वला पाठ आ रए जो सेकेंद पार थिर पंट वन वर लियेंग में पाठ हिसमें कि यह है कि लिए लिए यह लिएन इस एफ थार 913, it represents the right of a government employee to hold a regular post whether permanent of temporary either immediately or on the termination or period of since, the benefit of having a lien in the post service cadre is enjoyed by all employees who are confirmed in the post service cadre entry who have been promoted to a hard post declared as having completed the provision where it is prescribed, it is also available to those who have been promoted on regular basis to a hard post विडियो बना रहा था जिसमें को सवनना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है लेकिन मैं अगर समझा रहा हूं तो मुझे लगता है आपको थोड़ा एजी लगेगा लियन के बारे मैं आपको बताया था जैसे कि शरी और एक आत्मा समझना जाता है आत्मा किसी ने देखिए हम ख साउंड साउंड को हम यहसूस करता है लिक देखने इससे पर कुछ चीजें है लिक दिखाई नेती ऐसे लियन जो है वह आपको के दिखाई नहीं देगी प्रेटिकल में किताबों में से एक डेफिनिशन है उसको समझने कि आप कोशिश कीजिए तो लियन जैसे एक शरीर हो होता है आपका मेरा शरी जो है क्या बिना आत्मा की शरीर होती नहीं होती ऐसे कोई भी पोस्ट होता है पोस्ट के साथ उसमें लियन जुड़ा होता है कोई स्टेशन मास्टर बात करों तो स्टेशन मास्टर एक पोस्ट है तो उसकर देख लियन जुड़ा होगा तो हर एक क यह चरिवासा हटके बात है जैसे एक शरीद और एक पोस्ट एक लिए होगा तो जिस प्रकार शरी MICHAEL बिना उसे अगर आत्मा हटा दें तो शरीर के साथ एक आपना होती है और आत्मा के लिए भी ज़रूरी होती है कि उसको एक शरीर मिल ने तो उसका भी को एस्थिस नहीं कि दोनों एक दूसरे के पूरप है सिमिलेली कोई होता है उसको भी एक लियन ऊना होता है और बिstop पर में तो इमियुटली है और जैसे दूसिको जबotomay च्र.फप दूसरे चाहता हुगा और आत्मा एक उत्फерीम में होती और पूर्ना जर्म होता है तो उसके आत्में यहां से निकल के दूसरे जर्म में चलेगी सेम एक आदमी जब एक पोस्ट जुड़ा हो आता है तो उसके साथ लियन होता है जैसे उस पोस्ट से टांसरो के किसी और पोस्ट पर जाता है तो उस पोस्ट के साथ लियन नहीं पोस्ट जैसी नया लियन मिलेगा आपको पुराना उसको लियन खतम हो जाएगा तो एक एक टायम एक ही लियन रहेगा यह एक आगया इसमें 3.1.2 the above right will however be subject to condition that no junior most person in the cadre will be liable to be reverted to the lower post service cadre if at any time post number of person so entitled is more than a post available in that cadre यह fundamental rule है इसको लियन के subject में डालावा है मेरे साब से लियन की जरूत नहीं को भी fundamental rule है कि हमारे को भी केडर होता है केडर का मतलब आपका grade की बात कर रहा हमाले में है station master बात करूँ आज की तारीक में हमां बैए 4200 level 6 और level 7 दो इसके बाद 6 तो मां लेजिए केडर भी केडर माले जीए लेवल 6 का जो केडर है आपका दो ही केडर माने आपको 6 में मान लेजिए आपके 40 और य्यादि इम lance बश्रतार हो जाएगई तो आपके जो भी जुनिर आपके 5 वी वो रिवर्ट होके नीचे आएंगे आपके 42-6 में आएंगे फंडामेटर रूखने की प्रेटियल में देखा होता नहीं जरली लोग चालाता जाते हैं कि पांच लोग को इनके रिटार होंगे मरेंगे कुछ तो कुछ होगा लेकिन प्रेटियल होता नहीं लेकिन दूल यह है कि आपके पांच आदमी जो है उनको रिवर्ट करके आपको 42 में लेके आना है यह नियम की बात होगी तुरी पॉइंट टू लियन ओन देट पोस्ट अब लियन के बारे में कुछ डेफिनिशन होगी कि लियन कप-कप रहता इसमें कई बार कोश्चन आते हैं इसको समझने क किसा गौर्वर्मेंट सर्वेंट हूँ है उन्ने पोस्ट रिटेंस लिवन और देट पोस्ट एक अमिशारी है जिसे मने बात करतें से ने जोइन किया जैसे ही रिगूलर होते हैं उसको इसको आत्मा मिल गया शरीर था मैं अब क्या लियर मिलें मतलब पोस्ट पेस्ट में occupy किया station master post occupy करते है उसमें लियन आ गया ठीक है अब यह लियन उसके कब तक रहेगा लियन उसको लियन का जो benefit उसको कब तक मिलेगा रिटेन से लियन उसके पास वाइल performing the duty of Munak estar डूटि पर रहेगा लियन ना लियन वी विदायट पोस्ट रहेगा नहीं तो जब भी वो डूटी कर रहा है वाइल परफॉर्मिंग डूटी सो पोस्ट डूटी पे जब रहेगा तो लिए रहेगा रहेगा इसको वाइल ओंस फॉरेंच सर्विस और होल्डिंगे टेमरी पोस्ट ऑफिशेटिंग अगर वह फॉरेंच सर्विस में गया है बाहर वह फॉरेंच ग्रेड में है और सब्सक्राइब कर रहा है पॉटी शिक्स में और है फॉटी तुग ही लिए में डाइगा उसको अफुसेटिंग कर ए मैं करते है और और duties on the odd post कोई कमचारी यह जैसे मैंने बताया है कि कमचारी है उसका एक station से बी station transfer हुआ है तो जोनी टाइम लिया उसके दस दिन बारा दिन जो पनाज मिलता है तो जोनी टाइम में भी यहां से रेली हो गया यह station से बीच में जोनी टाइम में समय यहां लेंच चाल हो जाएगा तो इसमें का गया है सी के अंदर कि जोनी टाइम के अंदर ही पिसला वाला जो पोस्ता उसका लिया रहेगा लेकिन एक किये कि अल्याइस टांसवर सब्सेंट्रे टु पोस्तों लोर पे इन विच लिया इस टांसवर तो न्यूपस फोम देट ऑन विच यह इस डिलिवड यानि कंचारी जो है मैं आपी स्टेशन मेंस्टर की बात करूंगा कि अगर बयां लिच्व से बयां लिच्व में गया है स्टेशन में गया है है यरिच्व से बयां लिच्व से बयां लिच्व yah씨 बइंडियलिज उस यार फोम वे खाता है अम بहां पे इसको जहांके जहां बहीं बबेस हो कर दो नई जै जारा उसका लियन और कर लेगा यह का गया है इसमें एक अंदर का गया वाइल और लिए चुटी के अंदर भी आपका लियन रहेगा वाइल अंडर सस्पेश्चिंश तो एक कमचारी जो होता है पस्तित हैं या तो वह डूटी पर करें का लिए बता है और लिए को भी आदमिया हमें यह तो छोटी झीजह घंज होती यह होती है हर आजमिक का यहीं अपर आजमियर यह लगत कि मैं है तो, यह जो ज़्य हो सब्सक्राइब वो लिव पर रहता है वो अडिविशिएर्ट डान्ट टास्मिन जो इन ताप जो इन तीन चीजे नौर्मल हर अदमी के होती है उसके बाद जो होता है कई बार जाते है जिसमें भी गया था विजिलिस मेंने उनका लिएन में होता है पांस कंडिक्शन में जिन लिए को उनका भी लिए आपको रहेगा तो यह पांच उस सरक्मटांसेस में लिएन मेंटेन रहेगा यह हमारा थ्री फोईंट टू पहरा बोलता है तो जैसे कोई कमचारी किसी पोस्ट पे लियन एक्वायर करता है यानि मैंने जब बता था कि A station से B station transfer हुआ या B post पर जा रहा है तो जैसे उसने B का लिया लेते ही पहला एक अपर जो है अगर पुराना लेता है तो पुराना वाला उसको लियन खत्म हो जाएगा और एक बार लियन खत्म हो गया फिर वणना आपके स्पोस्ट पर नहीं आ सकता है त्री पॉइंट थ्री बोलता है retention of a lien for apartment in a rather central government office state government दूसरी सब्सक्राव हुआ हम थे लोग الرएंब करते हैं वह दूसरी ऐप्ला इंट्रेवी को एक साम दे लिग्ञान की कि शोड़ता है उसके बाद में खूछ लेइन रखने कि कि किना टाइम तर हैं कि यह रखना उसके बारेन थी पॉर्इंट थी पे रहा बात करें गे कर देड़ जो तो नोर्मल यह कोई कमचारी है वह यहांसे एक डिपार्मेंट छोड के डिपार्मेंट अफिस टेट जो भी छोड़कि जब नहीं जगी जाता है तो उसका मेकजियम जो लियन रहेगा लियन उसको रिजाइन करना पड़ेगा दो साल के अंदवर रिस एक्सेप्सन जो जो विशम परिश्चितितियों में एक्सेप्सन इसको अपर यहार परसे जी बोलेंगे हिंदी अगर अपर circumstances मामले में तीन साल तक रख सकते हैं तो नॉर्मली कोई बंदा एक office department से दूसरी office जब जाता है उसका maximum जो lien हम रखेंगे दो साल तक रखेंगे मतलब दो साल का अनर वापिस आ सकता है एक बाश कर लिया खतम कर दिया किव दो सालका तो फिर वह नहीं आ पाएगा तो दो साल तक वापिस आता है और सब्सक्राइब तीन साल तर उसका में लें रखेंगे कि एक्षब्सक् सिंट किसे क्या है वह भी आप बताएंगे लुए पर बाश जो भी बात है नंबर टू जो है दा एक्सेप्सेंस केसे में भी वेंड गौर्वर्मेंट सब्सक्राइब नोट कंफर्म इंद डिपार्मेंट ओफिस वेर ही इस जॉइंड वितन प्रियोट तो एक्सेप्सेंस बतायते हैं तीन साल रगना अगर कोई कंचारी है वह दूसरी जगे गया है तो उसको फिर एक साल और मिलेगा यह कहां गया है यह सच कैसे कि में भी पर्मिट टू लियें रिटेंड लियन प्रेजेंट डिपार्मेंट ऑफिस फॉर मौर वन यह तो अगर माली जी किसी वज़े से दो साल के अन्ट जनरल कंफर्मिशन हो जाता है हमारे सेंटर का नि टेकिंग सिमिले टू वन इंडिकेटेड अबोब में टेकन फॉम्ट अगर इस सेम जैसे हमने उपर पेरावन में अंडिटिंग लेना है यह से दोबार लियन के बारे में कि एक साल हम रखेंगे उसके बाद नहीं आया ता आपको लियन टामिट कर देंगा है इंडिक्शन टेकन टो एंशुर एक्स्टेंशन रिवर्जन रिजिनेशन ऑफ देंपलोई हूँ तो देर पेरेंट गडर्स और प्रिसक्राइब प्रियोफ प्रियोफ तू और थी अस तो इन ने कहा है कि दो तीन साल जो भी होते है कोई कम चाली जाता है तो दो तीन साल होते हुए उसक फक्रिंट्डर करना है 100 जो वह लाए को इसकी को नहीं तो सिध्य को आपको कि अपनीन की ऐग क करने के बार में रंफितन नहीं पहिन जैंञा नहीं जब लोग हो जाता है तब करेको नहीं श्यमाइड हो जाना है ही तो फिर करेज ले कि कोई कैसी बनका बीछा था है यह जांता खूंकर को चाहां एक यह को फसक यह reason तो उसके लिए यह पेरा तिर्व में जो फॉर्म डिस करना है उसकी विरिगाल से जरूत नहीं पड़ती है और में का गया है टेम्परेरी गवर्मेंट सर्वेंट विल बी रिक्वाइट तो सीवियर करेक्शन विद गॉर्मेंट इन के लिए रूल है तेम्परेर आगए में उसके लिए काँए उनको इमेनिट लिए रिलेशन हमारे खत्म करने पढेंगे जो बी अनए जगा पर जाड़े हो और उनके लिए लिए को रखने है कोई नियम नहीं है साब मना कर दिया है कि temporary government के servant के मामने में कोई lien नहीं रखा जाएगा इस पॉइंट फॉर बता है termination of lien a government servant's lien on a post may in no circumstances be terminated even with his concept if he if the result will be to leave him without a lien upon a permanent post जैसे मैंने आपको पहले बतायाता है कि बिना शरीर शरीर में आत्मा के बिना कोई शरीर नहीं होगा शरीर है तो आत्मा होनी चाहिए similarly कोई भी post है तो उसमें lien होता है तो कोई भी कमचारी अगर किसी post पे है तो उसमें lien होना जोरी है किसी भी कमचारी को बिना lien को किसी नहीं रखा जाएगा, अगर कशी लिख के भी देता है, तो भी अगर विलिग में भी बिलता है, तो नहीं आपको आपको इस post में lien रखना ही पड़ाएगा. Unless his lien is transferred, a government cement holding substantially a permanent post returns lien on that post. अगर किसी का lien ही transfer हो गया, तो अलग बात है, तो इसमें कहा गया है कि यह बहुत सही नहीं होगा कि आपको इसने बोला ही नहीं हमको लियन रखने के लिया रहो, या फिर आपने किसी का टेक्निकल रखने दे दिया और उसको भागा दिया जाओ, हम लियन रखेंगे नहीं, आपने रिक्रेश भी नहीं किया, यह सब गलत प्रेक्टिस है, को भी कमचारी जाता है, तो आपको दो साल मिनी है, उसको लियन रखना ही है, इस प्रेश प्रेश को भी कमचारी किसी और प्रेश पर लियन रखने इसकोंड पर लियन रखने। करता है यानि एक पोस्ट पर बंदा था टांसर हो गया उसका वहां जॉइन करता है जैसे work fø gratis हुए यहां cima मतलें यह निकलता है कि जैसे केसी बियर से कोई बंदाः नहुसका धिके नहीं तो नहीं मिला जीए तो फिर आपको यहां तर रीने आट बीन कर देगा यह नहीं आ Merci होगा तो यहां का लिएन अपो टर्मिरेंट कर अब लियन कहां नहीं रखना जैसे नॉमर्मालिय नो नो बता दिया कि लियन को भी कमशारी किसी एक organization से दूसरे organization office जाता है देपार्मेंट जाता है तो लियन मैंटन करना है अपको लेकिन कुछ मामले में लियन मैंटन नहीं करना है वो बताए थी पोंट 4.3 में आए जाता है नहीं रखना जैसे वहां उनका एभ्जविश्विशन होता है तो आपजविशन होते ही 20 जिन कि पिकाम के अन्द धर 25 तॉश्विष्यन होते ही यह है जिसके सुन् 118 एहां। इम्मेडेटली तो निकरना है जिसे आपने आज टेक्निकल दिया तो कल से खतब निकरना आपको जिसे वह आपको जिसमें आपको दस दिन-फंदा दिन महीने का टाम लगेगा और जैसे वह उसने परमेंट अब्जिस हो गया यहां कर लिए टर्मेट करते हैं आपको और फॉर इसमें एक चीज मैंने एक रूल और पड़ावा जिसमें लिखा हुआ है कि जो परमेंट अब्जिशन बेसिस के अंदर नॉन्मर इंटर्मिनियर का है लेकिन जैसे मैंने का है कि ज़िसे जो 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 एक अंदर बदा दूं कि अगर परमेंट अब्जिशन में जाते हैं अब तक वह नहीं पोस्ट पर जाके वह अब्जों नहीं होता है या भागर लिया नहीं करता तो उतना एक शॉट प्रिएड के लिए रखते हैं अगर कोई कमचारी परमेंट बेसिस पर गया है और शॉट प्रिएड में वाले 10-15 दिन पंदा दिन में कुछ सरक्रूम्द्र चैंज होगे और वापी बेक करके आता है तो हम उसको ले लेंगे उसको मना नहीं करना उसको कि नहीं हम को रहते हैं वह देंगे वह नहीं को नहीं पक्ट नहीं लेंगे is not performing the duties of the post to which lien pertains can be transferred to another post in the same credit subject to the provision lien transfer की बात किये अब 3.6 में का गया है joining time joining time पे टेवले लांस को भी कमेंचर है जब transfer होगा एक इस तान से दूसरे स्थाम के देशा को मालू है कि join time मिलता है जो टेवले लांस जो मिलता उसके बारा में जो benefit की बात हुई है provisions relating to joining time are as follows for appointment to post under central government on result of a competitive and or interview open to government servant and other central government employees and permanent provisional permanent state government employees will be entitled to join time under CCS rule 1979 joining time will be included as qualifies arrays in the new जो भी कमचारी जिसमें बताया टेक्निक्रेशन के लिए थूपर चनल जाता है और उसके लिए जो भी completely exam pass करता है यह diet interview selection होता है तो वह उसको जो है इसमें काया है कि join time का benefit मिलेगा और join time के दोरान उसको service होगी उसकी qualifiances count होगी यह खागया का पेरा 3.6.1 6.2 बलता है government servant on join time shall be regarded as on duty during the period and shall be entitled to the pay to be paid join time pay equal to the pay which he was done before the request of the charge of the office तो इसमें यह भी काया number two में कि join time के दोरान उस period को duty माना जाएगा और उसको pay भी मिलेगा और जो भी जो उसने वहाँ charge छोड़ा था छोड़तने वक्त पिसली जो post का charge उने छोड़ा था उस छोड़ता वक्त जो उसका pay था उस during during time do you scope pay मिलेगा और जाइब अटाइब उस प्रक्राइब के उपस को DAB मिलेगा if any appropriate to the joint time pay in addition to he can also drug composatory allowance like house and allowance as approval to all station from which he was transferred इसके साथ उसको hra b मिलेगा जो old station का जो hra ता rate था वो उसको मिलेगा he shall not be allowed conveyance allowance or पर्मेंट यह का गया थो पॉस्ट अंडर सेंटरल गॉवर्मेंट अवर्मेंट इसलिग देने की बात किये यह जनरल में कहता हूं शायद तो सीटी जी होगा सीटी जी ही वही मिलना चाहिए तांस्फर टेवलेंट इसका मदलब सीटी जी होगा रेले के बईवाशा काया तो यह मेरा वि सेंटरल गॉवर्मेंट इंप्लिएंट इसलिए उनको टीटी जी नहीं मिलेगा तो मैं तो बता दो मैं कि जितना भी बैते मैंने कही है यह सिर मेरा इंटेप्रेशन है पस्नल इंटेप्रेशन है इसको प्लीज ऑफिशेरी ना लिया जाए क्योंकि हर रूल का अपना इंट करता है कोई बाते हम जब अपने फाइदे के लिए इसको इंटेप्रेशन करते हैं तो अर्थ का अरनत हो जाता है तो प्लीज अगर आप इसको जब अपके हां क्लेम करते हैं तो उसको ऑफिशल वे में आप अप्लाई करें और जो भी वहां संबंदी सक्षमधिकारी हैं उ उम्मिद करता हूं ये वीडियो भी आपको पसंद आएगा और काफी लोगों को काम आएगा तो अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लग रहें तो सब्सक्राइब जरू करें सब्सक्राइब करने से हमको भी मोटिशन दिलता है और लाइक जरू करें और अगर अच्छे लग रहे हैं तो अपने साथियों को भी रूल के बारे बताना चाहें तो शेर जरू करें धन्यवाद